Hello student, welcome to FriendsPreparation YouTube channel. इस चैनल पर मैं लेके आता हूं आपके लिए एजुकेशनल वीडियो। आज की इस वीडियो में हम लोग पढ़ने वाले हैं ClassVI की मैथ्स की बुक से Chapter7 Fraction. Fraction जो चैप्टर है बच्चों, इसमें मैं करवा रहा हूं आपको आज Exercise 7.6। 7.6 का फर्स्ट पार्ट मैं ऑलरेडी करवा चुका हूं, जिसमें मैंने आपको इंट्रोडक्शन दिया था कि इस एक्सरसाइज में है क्या। साथ ही साथ इसमें क्वेश्चन नंबर 1 मैंने डिटेल में डिस्कस किया था, क्योंकि आप लोग जानते ही हैं जिस बच्चे ने इसका फर्स्ट पार्ट देखा है 7.6 का फर्स्ट पार्ट, तो उसके अंदर मैंने डिटेल में क्वेश्चन नंबर 1 डिस्कस किया था। क्वेश्चन नंबर 1 में काफ़ी सारे पार्ट थे बच्चों, और हम लोगों ने वो सारे पार्ट सॉल्व भी किए थे। और मैंने आपको ये भी समझाया था कि किस तरह से आप आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि सेम नेचर वाले क्वेश्चन कौन-कौन से हैं और कैसे आप क्वेश्चन को आइडेंटिफाई करके क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं। अगर आपने नहीं देखा तो लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखा है मैंने, Chapter7 के सारे एक्सरसाइज का लिंक वो आप देख सकते हो, यानी 7.1 से लेकर के 7.6 तक के सारी वीडियो का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में आपको दे रखा है। इसके अलावा ClassVI की कोई सी भी वीडियो अगर आपको देखनी है, चाहे वो साइंस की हो चाहे मैथ्स की, तो उसके लिए ClassVI का एक प्लेलिस्ट बना रखा है मैंने, जहां आप सारी वीडियो एक जगह देख सकते हैं। चलो आज स्टार्ट कर रहे हैं हम 7.6 का सेकंड पार्ट, यानी कि क्वेश्चन नंबर 2 ऑनवर्ड मैं स्टार्ट कर रहा हूं। ठीक है, पहली बार वीडियो को देख रहे हो FriendsPreparation पर तो भी चैनल सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन को प्रेस कर दो ताकि आपको आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन मिल सके। ठीक है बच्चों, चलो स्टार्ट करते हैं। तो ये है बच्चों आपके सामने स्क्रीन पे क्वेश्चन नंबर 2, और क्वेश्चन नंबर 2 जो है बच्चों एक Word Problem है, यानी कि हमें जो क्वेश्चन दे रखा है ये वर्ड्स में गिवन है और हमें इसका सॉल्व करना है। एक प्रॉब्लम क्या है पहले ये पढ़ लेते हैं। Sarita bought two by fifth metre of ribbon and Lalita Lalita three by four metre of ribbon. यानी कि यहाँ पे टू पर्सन है, एक फर्स्ट पर्सन यहाँ पे कौन है, सरिता है, सेकंड पर्सन इस क्वेश्चन के अंदर कौन है, ललिता है। तो इन दोनों के बारे में बताया जा रहा है कि दोनों ही रिबन लेके आए थे। रिबन जिसे चोटी वगैरह करते हैं ना, रेड कलर की, आपको याद होगा स्कूल वगैरह में गर्ल्स करती है ना, तो उस रिबन की बात की जा रही है कि सरिता two by fifth metre ribbon लेके आई है। अगर हम ललिता की बात करें वो three by four metre ribbon लेके आई है। आपने बताना है what is the total length of the ribbon they bought, यानी कि दोनों का कंबाइंड, यानी कि आपको सरिता प्लस ललिता दोनों मिलकर के कंबाइंड कितना रिबन लेके आए हैं बच्चे, ये आपको कैलकुलेट करना है इस क्वेश्चन के अंदर। तो क्वेश्चन आपको समझ में आ गया होगा कि आपको Fraction में गिवन है और आपको इन दोनों को प्लस करना है। बहुत सिंपल है, यानी कि आपको जो इसका शेयर है, यानी कि सरिता का जो शेयर है और ललिता का जो शेयर है, दोनों को प्लस करना है। कैसे करोगे, स्टेप बाय स्टेप एक बार देख लो। सबसे पहले आप लिखोगे बच्चों Solution, ये मैं रफ कर देता हूँ, ये लिखने की जरूरत नहीं थी, ये बस समझाने के लिए था आप लोगों को। तो सबसे पहले आप लिखोगे ribbon, ribbon length bought by Sarita, यानी कि सरिता कितना रिबन लेके आई पहले वो लिखना है। तो बच्चों यहां से मैंने देख के लिख लिया यहाँ पे कि two by fifth metre Sarita रिबन लेके आई। अच्छा, उसके बाद जैसे हमने सरिता का लिखा है बच्चों, सिमिलरली उसी की तरह से हम ललिता का भी लिख लेंगे और इसी तरह सेंटेंस लिखोगे आप स्टेटमेंट कि ribbon length bought by Lalita. Lalita का कितना है, थ्री बाई फोर मीटर। अच्छा, कुछ बच्चे कहेंगे सर हम टू बाई फाइव को ऐसे लिख सकते हैं, टू बाई फाइव मीटर। हाँ बच्चों लिख सकते हैं। और थ्री बाई फोर मीटर लिख सकते हैं, बिल्कुल लिख सकते हो। यहाँ पे एम जो है, एम का मतलब है बच्चों स्मॉल एम, ध्यान रखना कैपिटल एम यूज नहीं करना आपने, स्मॉल एम यूज करोगे तो स्मॉल एम जो होता है बच्चों वो इसका यूनिट होता है मीटर का। जैसे आप शॉर्ट में हम ऐसे भी लिख सकते हैं, एम मीन्स यहाँ पे क्या हो जाएगा, मीटर हो सकता है। तो जब बड़ी क्लास में जाओगे या अभी भी आप लोग देखते होगे कि भाई ये एम, स्मॉल एम की मीनिंग जो हम लोग यूज करेंगे बच्चों उसे मीटर के रूप में यूज करेंगे। तो अभी तो मैंने पूरा लिख दिया है, लेकिन आगे आप देखोगे आने वाले क्वेश्चन में, आने वाले एक्सरसाइज में, तो मीटर को हम सिर्फ स्मॉल एम लिखेंगे। तो यहाँ पे पहले जो रिबन है सरिता और ललिता दोनों का लिख दोगे। उसके बाद total length of the ribbon bought by both of them. Both of them का मीनिंग यहाँ पे ये है बच्चों कि दोनों को कंबाइंड, यानी कि आप सरिता का, सरिता जो लेके आई प्लस ललिता जो लेके आई, दोनों का हम लोग कम, कंबाइंड करेंगे। तो कंबाइंड करने के लिए क्या करेंगे, टू बाई फाइव को देखो इस वाले की बात कर रहा हूँ, टू बाई फाइव यहाँ से और ये थ्री बाई फाइव यहाँ से, दोनों का जो लेंथ है रिबन का उसे हम प्लस करेंगे। ठीक है, यानी कि आपके पास ये क्वेश्चन बहुत सिंपल हो गया, टू बाई फाइव को प्लस करना है बच्चों थ्री बाई फोर के साथ। देखो अब आपके पास ये टू डिफरेंट Fraction है और दोनों के अंदर जो Fraction में देखो ध्यान से बच्चों तो डिनोमिनेटर है, एक के पास फाइव है और एक के पास फोर है, यानी कि हमारे पास सेम डिनोमिनेटर नहीं है। और जब भी सेम डिनोमिनेटर नहीं होता है बच्चों तब हमें एलसीएम फाइंड आउट करना होता है। याद रखना, जब भी आपके पास डिनोमिनेटर का मतलब ये है कि कोई भी Fraction जब आपके पास p बाई क्यू की फॉर्म में है और q की वैल्यू यानी नीचे वाला नंबर, जैसे यहाँ पे फाइव है और यहाँ पे फोर है, अगर दोनों सेम है तो बहुत सिंपल है कैलकुलेशन। अगर सेम नहीं है तो आपने क्या करना है, आपको सबसे पहले फाइंड करना है एलसीएम। ठीक है, फाइव का और फोर का हम लोग क्या निकालेंगे, एलसीएम निकालेंगे। तो यहाँ पे सबसे पहले क्या करूंगा मैं, एलसीएम निकाल लेता हूँ, फाइव का और फोर का एलसीएम। तो आप ऐसे फाइव फोर लिख लोगे, टू से स्टार्ट करना है याद रखना, तो ये फाइव तो नहीं होगा लेकिन फोर हो जाएगा, टू टू जा फोर। उसके बाद अगेन दोबारा करेंगे तो आपके पास टू वन जा टू हो गया और नेक्स्ट स्टेप में आपके पास फाइव वन जा फाइव भी सॉल्व हो गया। यानी कि एलसीएम जो आएगा बच्चों, आप क्या करोगे, टू इंटू टू फोर, फोर फाइव जा ट्वेंटी, यानी कि ट्वेंटी आपके पास एलसीएम आया। कैसे आया, two multiply by two multiply by five किया हमने और हमारे पास रिजल्ट ट्वेंटी आ गया। ठीक है, तो आपने करना क्या, एलसीएम निकाल लेना है। ठीक है, यहां तक क्लियर हो गया, एलसीएम निकाल लेना है। उसके बाद अब ये जो Solution मैंने किया है, जैसे मैंने स्टेप लिखा है यहाँ पे टेकिंग एलसीएम, यहाँ पे तो मैंने लिख दिया टेकिंग एलसीएम, और आपको भी ऐसे शो करके दिखाना है कि एलसीएम लिया कैसे है आपने, यानी कि आपको एलसीएम निकाल के दिखाना है भाई, ठीक है। अब देखो भाई, अब जब एलसीएम निकाल लेते हैं बच्चों तो इसको Solution कैसे करते हैं जरा आप ध्यान से देखना। देखो सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं, यहाँ पे एक लाइन ड्रॉ कर देता हूँ ताकि मैं आपको समझा सकूं कि ये वाला टर्म कैसे आ रहा है। तो सबसे पहले आप क्या करोगे, नीचे जो भी आपने एलसीएम निकाला बच्चों, ट्वेंटी निकाला, ट्वेंटी को एज इट इज लिख लोगे, क्लियर है। उसके बाद जो फर्स्ट है, फर्स्ट यानी कि जो फर्स्ट Fraction है, ये जो Fraction है, इस Fraction में जो डिनोमिनेटर में है फाइव है, तो फाइव से ट्वेंटी को डिवाइड करोगे। क्या करोगे, ट्वेंटी यानी एलसीएम को फाइव से डिवाइड करोगे तो आपके पास क्या आएगा, फोर आ जाएगा। फाइव फोर जा ट्वेंटी, ठीक है, फोर आ गया। इस फोर को इसके न्यूमिनेटर यानी जो इसके ऊपर है, ऊपर क्या है, टू है, ये देखो टू है ना यहाँ पे, यहाँ पे भी दोबारा लिख दिया मैंने। इस टू को, टू के साथ इस फोर को मल्टीप्लाई करोगे, ठीक है, ये करना है। उसके बाद क्योंकि हम प्लस कर रहे हैं बच्चों, तो यहाँ पे भी आप प्लस का साइन लगा दोगे, क्लियर है। अब उसके बाद सेकंड Fraction जो आपके पास है यानी जो फोर है, इस फोर से डिवाइड करोगे एलसीएम को, और एलसीएम की वैल्यू कितनी आई हमारे पास, ट्वेंटी आई, ये देखो, ठीक है। ये जो ट्वेंटी आपके पास है, इस ट्वेंटी को डिवाइड करोगे फोर से। फोर क्यों लिया, सेकंड Fraction जो है बच्चों हमारे पास, इस सेकंड Fraction का ये डिनोमिनेटर है, इसलिए फोर से इसे डिवाइड करेंगे। तो फोर के टेबल में फाइव टाइम्स में ट्वेंटी आता है, तो आप लिख सकते हो कि भी फोर फाइव ज़ा ट्वेंटी, तो रिजल्ट आपके पास फाइव आया। अब इस फाइव को इस थ्री के साथ मल्टीप्लाई करेंगे। क्यों करेंगे, क्योंकि इस Fraction का ये न्यूमिनेटर है, तो न्यूमिनेटर के साथ इसे मल्टीप्लाई करते हैं। तो यहाँ पे लिखते हैं three into three into five, three numerator की वजह से और फाइव डिवाइड करके आया। देखो यही लिखा है मैंने यहाँ पे, देखो टू इंटू फोर, ठीक है, टू इंटू फोर क्लियर हो गया। उसके बाद प्लस का साइन, प्लस का साइन, अब उसके बाद three into five, three into five, clear है। अब जो बच्चों ट्वेंटी डिवाइड में था, उस डिवाइड को यहां लिख दिया गया है कि डिवाइड बाय ट्वेंटी। तो आई होप आपको क्लियर हो गया होगा कि ये टर्म यानी ये वाला जो स्टेप है, ये स्टेप कैसे आया आपको क्लियर हो गया। ये थोड़ा मार्क करने के लिए एक साइन बना देता हूँ मैं, एक मिनट दोबारा बना देते हैं, ठीक है, ताकि आपको क्लियर हो जाए कि मैं बता कैसे रहा हूँ। तो ये यहाँ से इसको सॉल्व कर लिया। अब इसके बाद इसे मल्टीप्लाई करेंगे, टू फोर जा एट और ये थ्री फाइव जा फिफ्टीन, ठीक है। अब ब्रैकेट ओपन कर लिया क्योंकि हमने इसे मल्टीप्लाई कर लिया। अब इन दोनों को प्लस कर लो, तो फिफ्टीन में, अब तो ये तो बहुत सिंपल है कि फिफ्टीन में आप क्या प्लस करोगे, एट प्लस करोगे तो क्या आता है, यहाँ लिख दो ट्वेंटी थ्री आता है। तो ट्वेंटी थ्री यहाँ लिख दोगे और डिवाइड में ट्वेंटी है तो ट्वेंटी लिख दोगे, यानी कि फाइनली जो आंसर लिखोगे बच्चों वो इस तरह लिखोगे। ये जो साइन दिख रहा है आपको थ्री डॉट वन डॉट ऊपर टू डॉट नीचे, इसे हम लोग बोलते हैं बच्चों देयरफॉर।
ठीक है, इसे बोलते हैं देयरफॉर। तो आप आंसर लिखोगे therefore total length of ribbon bought by both Sarita and Lalita, कि ललिता और सरिता दोनों मिलाकर के कितना लेके आए, वो लेके आए बच्चों टू बाई एच टू नहीं ट्वेंटी थ्री बाई ट्वेंटी। ठीक है, कितना लेके आए ट्वेंटी थ्री बाई ट्वेंटी। तो फाइनली ये हमारा आंसर हो गया कि ट्वेंटी थ्री बाई ट्वेंटी, ये बच्चों हमारा आंसर आया। कैसे हमने कैलकुलेट किया, दोनों ही Fraction को हमने प्लस कर लिया। और प्लस कैसे किया, एलसीएम निकाल के किया। जब आपको एलसीएम निकालना आ जाएगा तो ये काम बहुत ईजिली आप कर सकते हो। ठीक है, अगर क्लियर हो गया तो बहुत अच्छी बात है, यस लिख दो। अगर आपको क्लियर समझ में आ गया है तो कमेंट में, अगर आपको नहीं समझ में आया तो भी आप प्रॉब्लम लिख सकते हो ताकि मैं नेक्स्ट टाइम आपको और अच्छे से समझाऊं। ठीक है, तो कमेंट में आपने जरूर बता, बताया करें कि क्वेश्चन आपको समझ में आया या नहीं आया। चलो अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड देखते हैं कि भाई थर्ड क्वेश्चन में आपसे क्या पूछा जा रहा है। तो बच्चों ये है आपके सामने question number three. Question number three पहले मैं रीड करके आपको समझा देता हूँ। क्वेश्चन है आपके लिए, Naina was given one and one by two. देखो इसको इस तरह भी लिखते हैं, one and one by two. ठीक है, तो इसको मैंने यहाँ इस तरह लिखा है। ठीक है, तो कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है, चाहे आप ऐसे लिख लो चाहे ऐसे लिख लो, बात एक ही है। Naina was given one by one and one by two piece of cake and Najma was given one and one by three. ये तो भाई किसका के शेयर है, ये तो भाई नैना का शेयर है। ठीक है, नैना को कितना केक मिला है, one and one by two मिला है। ठीक है, अच्छा उसके बाद नेक्स्ट जो बच्चा है जिसके बारे में बातचीत हो रही है, नजमा, कि Najma was given one and one by three, one and one by three, यानी कि कुछ इस तरह लिख सकता हूँ वन एंड वन बाई थ्री। ठीक है, one and one by three piece of cake. अच्छा, हमारे पास नैना का शेयर भी है, नैना को कितना गिवन है, उसके बाद नजमा को कितना गिवन है बच्चों वो भी हमारे पास है। ठीक है, ये तो भाई ये नजमा का है, ठीक है, और ये है नैना का। ठीक है, ये नैना का है, ये नजमा का है। अच्छा, अब आपसे पूछा जा रहा है find the total amount of cake was given both of them, यानी कि दोनों को टोटल कंबाइंड कितना केक मिला है ये आपको फाइंड आउट करना है। कहने का मतलब ये, टोटल का मतलब यहाँ पे क्या हो गया कि हमें प्लस करना है। ठीक है, चलो अब ये आपको क्लियर हो गया कि भाई ये क्या लिखा है मैंने। अब इसको मैं रफ कर देता हूँ ताकि मेरे पास स्पेस हो जाए आपको समझाने के लिए। ठीक है, अगर अभी तक क्वेश्चन आपको समझ में नहीं आया तो एक बार क्वेश्चन को दोबारा रीड कर लो वीडियो पॉज करके। ठीक है, अब हम लोग Solution डिस्कस करेंगे। तो बच्चों Solution में क्या करोगे कि दोनों का जो शेयर है पहले लिख लोगे। तो जैसे सबसे पहले हमारे पास है Naina was given one and one by three, one by two. ठीक है, नैना का कितना है वन एंड वन बाई टू। ये है बच्चों, जब इस फॉर्म में हम लिखते हैं इसको हम बोलते हैं, ये जो फॉर्म दिख रहा है आपको, इसको हम बोलते हैं बच्चों MixedFractions. ठीक है, ये जो फॉर्म है इसे हम बोलते हैं MixedFractions. अब इस MixedFractions को सिंप्लीफाई करेंगे, कैसे करते हैं जरा देखो ध्यान से। तो नीचे पहले तो आप ऐसे लिख लोगे वन एंड वन बाई टू लिख लिया। ठीक है, उसके बाद जो भी नंबर नीचे है डिनोमिनेटर में उसको एज इट इज लिख लो टू। उसके बाद जो नंबर आपके पास ये आगे दिख रहा है वन, इस वन के साथ इस डिनोमिनेटर को मल्टीप्लाई करो, यानी कि वन इंटू टू, और ऊपर जो भी नंबर है बच्चे आपके पास उसे प्लस करोगे।
कुछ इस तरह से कि one into two plus one, ठीक है। अब जब इसे सिंप्लीफाई करोगे कि two plus one divided by two and that is equal to three by two, ठीक है। तो ये मैंने थ्री बाई टू यहाँ डायरेक्ट लिख दिया। कैसे निकाला? सिंप्लीफाई करके निकाला, ठीक है। अब ये तो मैंने नैना का सॉल्व कर दिया, अब नजमा का और सॉल्व करना पड़ेगा भाई। ये जो MixedFractions है इसे ImproperFraction में कन्वर्ट करेंगे। कैसे, जरा देखो, one and one by three है, one and one by three, तो पहले तो लिख लेता हूँ one and one by three लिख लिया, ठीक है। नेक्स्ट स्टेप में एक लाइन ड्रॉ करूंगा, नीचे जो डिनोमिनेटर में नंबर है थ्री, इसको एज इट इज लिख लूंगा। उसके बाद ये जो नंबर आपको आगे दिख रहा है बच्चों, इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे, यानी कि वन इंटू थ्री करोगे, उसके बाद प्लस का साइन, और ये नंबर जो भी ऊपर इसके न्यूमिनेटर में हो, ठीक है, जो नंबर इसके न्यूमिनेटर में हो उसे यहाँ पे प्लस करेंगे। अच्छा, उसके बाद भाई सिंप्लीफाई कर देंगे, थ्री एज इट इज नीचे आ गया, वन इंटू थ्री यानी कि थ्री के टेबल को वन टाइम्स में करोगे थ्री आ जाएगा, तो आप लिख सकते हो थ्री प्लस वन लिख सकते हो, और जब इनको सॉल्व करोगे तो क्या आएगा, फोर बाई थ्री आ जाएगा। देखो बच्चों, मैंने यही आंसर यहाँ लिखा है फोर बाई थ्री। कैसे आया आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। तो इस तरह पहले इनको सिंप्लीफाई करोगे। अब क्या करना है भाई, सोच रहे होगे, बहुत सिंपल है। अब तो बस टोटल करना है कि टोटल अमाउंट फाइंड आउट करना है। टोटल का मतलब क्या है, यहाँ पे प्लस करना है। तो हम क्या करेंगे, थ्री बाई टू को और फोर बाई थ्री को प्लस करेंगे, ठीक है। तो लिखोगे total amount of cake given to both of them, यानी कि दोनों को कितना केक मिला उसके लिए कुछ इस तरह लिखेंगे, ठीक है, प्लस में लिख देंगे। कहने का मतलब है कुछ इस तरह से कि भाई three by two plus four by three, ठीक है, इसको इस तरह से लिख देंगे। अच्छा, अब जरा ध्यान से देखो भाई कि भाई पहले मैं इसे रफ कर देता हूं कि दोनों का डिनोमिनेटर देखो बच्चों ध्यान से। तो फर्स्ट Fraction जो है हमारे पास है उसका डिनोमिनेटर टू है, सेकंड Fraction जो है हमारे पास उसके डिनोमिनेटर में थ्री है, यानी कि डिनोमिनेटर सेम नहीं है। जब डिनोमिनेटर सेम नहीं होता है बच्चों तब हमें एलसीएम निकालना होता है। तो आपको याद रखना है कि भाई क्या फाइंड आउट करना है, एलसीएम। तो अब मैं टू का और इस थ्री का, इस टू का और इस थ्री का एलसीएम निकालूंगा ताकि मैं एडिशन इजीली कर सकूं। तो टू वन जा टू और ये नेक्स्ट स्टेप में क्या होगा, थ्री वन जा थ्री। तो बच्चों एलसीएम हमारे पास क्या आ जाएगा, टू इंटू थ्री यानी कि सिक्स हमारे पास एलसीएम आ जाएगा, ठीक है। अब जरा ध्यान से देखना भाई कि मैंने इसको कैसे किया है। तो जब आप सॉल्व करोगे यहाँ इक्वल टू का साइन लगाओगे, उसके बाद एक लंबी सी लाइन ड्रॉ कर लोगे, जो भी आपका एलसीएम आया उसको भाई नीचे लिख लेना है, ठीक है। जब आप नीचे लिख लोगे बच्चों उसके बाद देखो जो फर्स्ट Fraction है यानी कि थ्री बाई टू, इसके टू से यानी कि जो इसके डिनोमिनेटर में है बच्चों, डिनोमिनेटर में क्या है टू है, इस टू से एलसीएम को डिवाइड करोगे, एलसीएम क्या है सिक्स है, यानी कि आप ये बोल सकते हो टू थ्री जा सिक्स, ठीक है।
ये डिवाइड करके, यानी कि आंसर क्या आ रहा है आपको डिवाइड करके थ्री आ रहा है, तो ये थ्री निकाल लोगे यहाँ से। अब इस थ्री को इस थ्री के साथ, ठीक है, एक थ्री एलसीएम से के को डिवाइड करने से आया, एक थ्री न्यूमिनेटर में, तो इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे। तो कहने का मतलब ये है आप लिखोगे थ्री इंटू थ्री लिख दोगे, ठीक है। उसके बीच में जो भी साइन है, कौन सा साइन है यहाँ पे, प्लस का साइन है, देखो मैंने यहाँ भी लिखा हुआ है प्लस का साइन, तो उस प्लस के साइन को यहाँ पे ऐसे लिख दोगे, ठीक है। जब आप प्लस के साइन को लिख दोगे तो आप आओगे सेकंड Fraction के पास। तो सेकंड Fraction में आपके पास क्या है, डिनोमिनेटर में फोर बाई थ्री है, तो डिनोमिनेटर में क्या है जरा देख के बताओ भाई मुझे। तो आपके पास डिनोमिनेटर में थ्री है, तो इस थ्री से डिवाइड करोगे एलसीएम को, एलसीएम क्या है सिक्स है, ठीक है, सिक्स से को डिवाइड करोगे थ्री से, तो थ्री टू जा सिक्स हो जाएगा। तो आपके पास रिजल्ट क्या आ रहा है, टू आ रहा है, ठीक है। तो जो भी रिजल्ट आएगा डिवाइड करने के बाद, जैसे यहाँ टू आ रहा है, इस टू को ऊपर वाले न्यूमिनेटर यानी कि फोर से, ये जो फोर दिख रहा है सेकंड Fraction का न्यूमिनेटर, न्यूमिनेटर ऊपर वाले नंबर को कहते हैं, डिनोमिनेटर नीचे वाले नंबर को कहते हैं। तो इस फोर से इसको मल्टीप्लाई करोगे इस तरह से, फोर इंटू टू, ठीक है बच्चों। अब देखो भाई ये थ्री इंटू थ्री ये रहा, ठीक है, और ये फोर इंटू टू ये रहा, ठीक है। अब जो सिक्स यहाँ डिवाइड में बच्चों, ये यहाँ पे साइड में लिख दिया गया है यहाँ पे, यानी कि कुछ इस तरह भी लिख सकते हैं इसे डिवाइड बाय सिक्स, ठीक है, ये है। तो I hope आपको क्लियर हो गया होगा ये स्टेप मैं कैसे लेके आया हूँ। उसके बाद क्या करना है भाई, सॉल्व कर देना है, यानी थ्री थ्री जा नाइन हो गया, देखो भाई नाइन आ गया यहाँ पे, और फोर टू जा एट हो गया, और डिवाइड बाई सिक्स है, ठीक है। अब बोलोगे सर अब तो हम कर सकते हैं, बिल्कुल कर सकते हो भाई, तो वीडियो रोक करके आप लोग डायरेक्ट भी कर लो जल्दी जल्दी मुझसे। तो नाइन प्लस सेवन सिक्सटीन हो गया आपके पास, तो ठीक है, ये क्या हो गया सिक्सटीन हो गया, सॉरी सिक्सटीन नहीं सेवनटीन हो जाएगा आपको, नाइन नहीं एट नहीं है, सेवन नहीं है, यहाँ पे एट आना चाहिए, ठीक है, ये गड़बड़ हो गई थी। तो नाइन प्लस एट आपके पास सेवनटीन हो जाएगा, ठीक है, करेक्शन कर लेना। यहाँ पे थ्री थ्री जा नाइन आ गया, फोर टू जा एट आ गया, तो दोनों को जब प्लस करेंगे यानी कि नाइन और एट को बच्चों जब प्लस करेंगे तो हमारे पास सेवनटीन आ जाएगा, तो सेवनटीन ऊपर आ जाएगा, सिक्स नीचे आ जाएगा, ठीक है। तो आप फाइनली लिख सकते हो कि टोटल शेयर कितना हो गया, सेवनटीन बाई सिक्स हो गया, ठीक है। तो इस तरह से आप अपना आंसर निकाल के छोड़ सकते हो। कुछ बच्चे कहेंगे सर हम इसे आगे डिवाइड करके मिक्स Fraction में भी कन्वर्ट कर दें, हाँ कर सकते हैं कि कुछ लोग यहां तक भी आंसर छोड़ सकते हैं। अगर आप चाहो तो उसको और सिंप्लीफाई करना तो भाई इसको मिक्स Fraction में कन्वर्ट कर सकता हूं। देखो इस वाले टर्म में कैसे करते हैं, अब वो सोच रहे होगे, चलो भाई वो भी सिखा देता हूं। तो मैं इसको रफ करता हूं, तो ये मैं रफ कर रहा हूं तो आपको आपको सिखा सकूं कि मिक्स Fraction में कैसे कन्वर्ट करते हैं, ठीक है। एक बॉक्स बना देता हूं यहाँ पे, तो यहाँ पे बच्चों सेवनटीन बाई सिक्स है, तो सेवनटीन को सिक्स से डिवाइड करेंगे, ठीक है, सिक्स टू जा फिफ्टी, ट्वेल्व हो गया और आपके पास फाइव आ गया। तो आप लिख सकते हो उसे डिवाइड किससे किया था, सिक्स से किया था, सिक्स आ गया। आया कितना आपके पास, टू आ गया, वो आगे आ जाएगा। और वही रिमाइंडर कितना है, फाइव है, तो फाइव आ गया। यानी कि आप या तो आप सेवनटीन बाई सिक्स लिख लो या फिर आप लिख सकते हो two and five by six लिख सकते हो, two and five by six, ठीक है। तो इस तरह से बच्चों आपका ये जो थर्ड क्वेश्चन है कंप्लीट हो गया, ठीक है। तो अगर तो कुछ भी मिस हो गया तो वीडियो को थोड़ा सा पीछे ले जाके दोबारा देख लो भाई, ताकि कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। चलो अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट है बच्चों क्वेश्चन नंबर फोर, और क्वेश्चन नंबर फोर में बच्चों हमारे पास थ्री पार्ट्स हैं, ए बी और सी। और हमें क्या करना है, ये जो सिंबल दिख रहा है आपको, ये बॉक्स एक तरह से इस टाइप का, ठीक है, छोटा यहाँ दिख रहा होगा, ये यहाँ पे मिसिंग नंबर है हमारे पास, और ये जो मिसिंग नंबर है इसे हमें फाइंड आउट करना है। जिन जो बच्चे रेगुलर हैं, डेली क्लास देख रहे हैं, वो बच्चे समझ गए होंगे कि सर आप तो ये 7.5 में जो एक्सरसाइज आप करवा रहे थे उसके अंदर भी ऐसे ही क्वेश्चन थे, और आपने हमें सिखाया भी था कि किस तरह से हम जो भी मिसिंग नंबर है उसे फाइंड आउट कर सकते हैं। कैसे, साइड चेंज करके, ठीक है। कैसे, जरा देखो भाई, सबसे पहले मैं ए पार्ट सॉल्व करता हूँ, ठीक है, ताकि आपको क्लियर हो सके भी। उसके बाद हम लोग करेंगे बी पार्ट। ए और बी पार्ट बिल्कुल ऑलमोस्ट सेम है बच्चों, दोनों का स्टेप बाय स्टेप एक तरीके से ही है। सी में थोड़ा अलग हो सकता है, लेकिन प्रोसेस ऑलमोस्ट सबका सेम है, ठीक है। चलो आओ पहले ए पार्ट करते हैं। तो ए पार्ट में आपके पास है पहले एक मिसिंग नंबर, जिसे मैं बॉक्स या जूम करके चल रहा हूं, ठीक है, और आपके पास माइनस फाइव बाई एट, और जो कि इक्वल किसके है, वन बाई फोर के है। तो देखो बच्चों, जब भी इक्वेशन होता है हमारे पास, यहां मैं लिख देता हूं, जो भी इक्वेशन होता है बच्चों हमारे पास, हर इक्वेशन में तीन चीजें होती हैं। एक होता है लेफ्ट हैंड साइड, ठीक है, एक इक्वल टू, और एक होता है राइट हैंड साइड। अब देखो जो भी चीज हमारे पास लेफ्ट हैंड साइड में है बच्चों, अगर मुझे उसे राइट हैंड साइड की तरफ ले जाना है, ठीक है, या फिर जो चीज राइट हैंड साइड में है और उसे आप चाहते हो कि left side left hand side पे ले जाना चाहते हो, तो यहाँ पे क्या होता है, साइन चेंज हो जाता है। जब आप साइड चेंज करोगे साइन चेंज हो जाए। कैसे, प्लस वाला चेंज होता है माइनस में, माइनस वाला चेंज होता है प्लस में, ठीक है, नोट करके रख लो, बहुत की पॉइंट है। जो मल्टीप्लाई में है वो डिवाइड में हो जाता है, और जो डिवाइड में है वो हो जाता है मल्टीप्लाई में, ठीक है। यानी कि आपको ये याद रखना है कि चाहे आप लेफ्ट साइड से राइट साइड जा रहे हो या राइट साइड से लेफ्ट साइड किसी को लेके जा रहे हो, तो भाई उसका जो भी साइन है बच्चों वो चेंज हो जाता है। कैसे, जरा देखो ध्यान से। अब ये जो मिसिंग नंबर है, ठीक है, यानी कि इसे बॉक्स अज्यूम कर लेता हूं, ये box minus five by eight और उसके बाद इक्वल टू किसके वन बाई फोर है। यानी कि मैं जो फाइव बाई एट को अगर इसको इधर ले जाता हूँ तो इधर हमारे पास ये अकेला बॉक्स रह जाएगा। ये बच्चों ये जो साइन मैं बना रहा हूँ इसको कहते हैं दिस इंप्लाइज। तो यहाँ पे आप बनाओगे sign this implies box is equal to हो जाएगा आपके पास one by four plus five by eight. क्योंकि सर ये कैसे कर दिया आपने? देखो बच्चों यहाँ पे ये माइनस में था, ठीक है, तो माइनस को चेंज करके किस में लाएंगे हम, प्लस में ले आएंगे, ठीक है। इस माइनस को इधर ले जाके प्लस कर देंगे, ठीक है। तो मैंने इधर प्लस कर दिया तो बच्चों ये उधर जाके शिफ्ट हो गया। अच्छा, तो जब इधर ले गए तो फाइव बाई एट हो गया। अब देखो भाई दोनों का बेस सेम नहीं है, एक फोर है आपके पास, एक एट है आपके पास, तो दोनों का हम एलसीएम निकालेंगे। टू से स्टार्ट करते हैं, टू टू जा फोर और टू फोर जा एट, फिर टू से करोगे टू वन जा टू, टू टू जा फोर, उसके बाद भी अब दोबारा टू से करेंगे टू वन जा टू, टू वन जा टू, यानी कि ये पास आपके पास जो एलसीएम आया बच्चों, एलसीएम क्या है आपके पास two multiply by two multiply by two, जो किसके इक्वल आएगा एट के इक्वल आ गया, यानी कि एलसीएम आपके पास एट आ गया। अच्छा अब कर लेते हैं भाई एट। अब एट को जब फोर से डिवाइड करोगे तो आपके पास क्या आएगा बच्चों, जब एट को फोर से डिवाइड करोगे आपके पास क्या आएगा, टू आ जाएगा। इस टू को ऊपर वाले न्यूमरेटर वन के साथ मल्टीप्लाई कर लेंगे, ठीक है, ये हो गया आपके पास। साइन प्लस का था इसलिए मैंने यहाँ प्लस का साइन लगा दिया। अब एट को एट से डिवाइड करोगे तो क्या आएगा, वन आएगा, और उस वन को फाइव से मल्टीप्लाई करोगे, ठीक है। अब वन मल्टीप्लाई करते भी हैं कुछ लोग, नहीं भी करते हैं, क्यों? क्योंकि आंसर सेम आता है, इसलिए यहां मैंने नहीं लिखा है, ठीक है, और यहां लिख दिया है, तो कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है, दोनों सेम चीज है, वन से लिखने की जरूरत नहीं होती, पर मैं समझाने के लिए लिख रहा हूँ यहाँ पे। और एट जो बच्चों यहाँ डिवाइड में वो चीज यहाँ पे भी है, तो आपके पास जो रिजल्ट आएगा बच्चों कुछ इस तरह से आ जाएगा। टू इधर से आ गया, यहाँ से फाइव आ गया और डिवाइड में एट आ गया। तो जब आप इसको प्रॉपर सॉल्व करोगे तो आपके पास क्या आएगा, सेवन बाई एट आ गया। यानी कि जो फर्स्ट पार्ट है हमारे पास, यहाँ पे क्या आना चाहिए, सेवन बाई एट आना चाहिए इस बॉक्स की जगह, ठीक है। तो फाइंड द बॉक्स इस बोला जा रहा है, तो इस बॉक्स की जगह क्या होना चाहिए, सेवन बाई एट आंसर आना चाहिए, ठीक है। अच्छा अब उसके बाद करेंगे बी पार्ट, बिल्कुल वैसा ही है बच्चों, यहाँ पे बॉक्स मिसिंग है और ये क्वेश्चन है। चलो भाई करते हैं। तो मैं एक ना लाइन ड्रॉ कर लेता हूँ थोड़ा सा, ताकि आपको समझ में आ जाए कि भाई ये अलग है ये अलग है। अच्छा अब करते हैं बी पार्ट। तो आपके पास ये है बच्चों बी पार्ट, और यहाँ पे बॉक्स इज इक्वल टू क्या है, बॉक्स माइनस वन बाई फाइव और इक्वल टू है वन बाई टू के। तो वही अब यहाँ पे क्या करेंगे, वन बाई फाइव जो है बच्चों इसका साइड चेंज कर देते हैं। क्या करते हैं इसका, ये ए पार्ट है, ठीक है, ये ए पार्ट है, यहाँ से मैं बी पार्ट स्टार्ट कर रहा हूँ। तो अब इसका यहाँ क्या करेंगे, इसका साइड चेंज कर देंगे, यानी कि बॉक्स जो है बच्चों, ये देखो ये जो बॉक्स है उसके साथ जो माइनस वन बाई फाइव है इसको टू के साथ प्लस कर देंगे वन बाई फाइव, ठीक है। यानी कि मैंने यहाँ पे क्या किया है, इसका साइड चेंज कर दिया। उसके बाद वन का और फाइव का एलसीएम निकाल, सॉरी वन नहीं है टू है, ठीक है, इस टू का और इस फाइव का एलसीएम निकाल लेंगे। तो बच्चों जब एलसीएम निकालोगे पहले टू से निकालते हैं, टू वन जा टू, फाइव हो गया। अब टू से तो नहीं होगा, फाइव से करना पड़ेगा डायरेक्ट, फाइव वन जा फाइव, यानी कि आपके पास जो एलसीएम आएगा फाइव इंटू टू यानी कि टेन एलसीएम आ गया। देखो मैंने वही टेन यहाँ डिवाइड में लिखा है, यहाँ पे लिखा है, ठीक है। अब देखो आगे, अब ये जो टेन डिवाइड में है बच्चों उसे तो लिख लोगे नीचे। अच्छा, उसके बाद जो फर्स्ट Fraction है यानी कि one by two, one by two के डिनोमिनेटर में जो नंबर है टू, उस टू से इसको डिवाइड करोगे टेन को, तो टू आ टू से डिवाइड करोगे तो फाइव आ जाएगा, और इस वन के साथ उसे मल्टीप्लाई करोगे यानी कि वन इंटू फाइव करोगे इसे, ठीक है। अब साइन प्लस का है तो प्लस का साइन लगा लोगे। उसके बाद नेक्स्ट आपके पास Fraction में डिनोमिनेटर में क्या है, फाइव है, तो फाइव से इसे डिवाइड करोगे। तो जब इसे फाइव से डिवाइड करोगे बच्चों तो फाइव टू जा टेन होता है, ठीक है। तो यानी कि आपके पास आंसर क्या आएगा, टू आएगा। इस टू से इस वन को न्यूमिनेटर को मल्टीप्लाई करोगे, ठीक है। अब इसको सिंप्लीफाई कर लो, देखो यही लिखा है मैंने one into five, one into five, ठीक है। उसके बाद one into two, one into two, divide में टेन है, यहाँ भी टेन है। अब जब फाइव इंटू वन करोगे तो ये आपके पास फाइव आ गया, वन इंटू टू करोगे टू आ गया, यानी कि आपके पास फाइव प्लस टू सेवन हो गया। तो फाइनली हमारा आंसर क्या आया बच्चों, सेवन बाई टेन हमारा आंसर आया। कैसे किया, फाइव और टू को प्लस किया, डिवाइड में टेन है, उसको एज इट इज छोड़ दिया। तो इस तरह से बच्चों हमारा ये जो बी पार्ट है ये भी कंप्लीट हो गया। अब अगर आप ध्यान से देखो दोनों में, पार्ट ए में और पार्ट बी में, दोनों में स्टेप बाय स्टेप सेम चीज ही है, कोई डिफरेंस नहीं था, बस वैल्यू अलग अलग है, प्रोसेस ऑलमोस्ट सेम है, ठीक है। चलो अब करते हैं इसका सी पार्ट। कहोगे सर सी पार्ट के लिए तो स्पेस ही नहीं है, तो भाई ऐसा करते हैं सी पार्ट के लिए पहले मैं स्पेस बनाता हूँ। मैं इन सबको रफ कर रहा हूँ, ठीक है। अब ये सब की पॉइंट तो आप लोगों ने नोट कर लिया होगा, मैं उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों ने नोट कर लिया होगा। जिस बच्चे ने नहीं किया है उनसे यही कहूँगा कि वीडियो पॉज करके पीछे जा करके थोड़ा सा इन सबको नोट कर लेंगे, ठीक है। अच्छा, अब सी पार्ट में क्या है एक बार देख लो भाई, समझ लो उसके अंदर क्या है, ठीक है। अब प्रोसेस वही है कि साइड चेंज करेंगे, साइन चेंज होता है। तो बच्चों ये मैंने सब इरेज कर दिया है, यहाँ से इरेज हो गया सारा। अच्छा, अब देखो भाई सी पार्ट ध्यान से देखो, ठीक है। चलो अब करते हैं सी पार्ट। एक लाइन ड्रॉ कर दिया मैंने। तो सी पार्ट में है बच्चों आपके पास वन बाई टू, ठीक है, one by two minus box is equal to one by six, ठीक है। तो यानी कि अब जो बॉक्स इधर था बच्चों, अब इसकी प्लेस शिफ्ट हो गया, कोई बात नहीं, होने दो, कर देंगे सॉल्व। तो यहाँ पे सी लिख देता हूँ, याद रहे आपको कि one by two minus box है और जो कि इक्वल टू है वन बाई सिक्स के, ठीक है। अब जरा ध्यान से देखो बच्चों, ठीक है, ये जो माइनस में है मुझे तो इसका प्लस का वैल्यू चाहिए, तो मैं इस बॉक्स को इधर लेके जाऊंगा, और ये जो वन बाई सिक्स है इसको इधर लेके आऊंगा। कैसे, जरा ध्यान से देखो भाई, ये वन बाई टू है, माइनस वन बाई सिक्स हो गया, प्लस में था, इधर आके माइनस में। जब भी कोई साइन ना हो किसी नंबर के साथ तो इट मीन्स वो जो साइन है उसका प्लस का साइन है, तो वन बाई सिक्स को इधर लिया हो गया, और ये जो माइनस में ये इधर प्लस में हो गया, ठीक है। अच्छा, अब इसको थोड़ा सिस्टमेटिक लिखने के लिए मैं क्या करूंगा, बॉक्स को इधर लिख करके ऐसे लिख लेता हूं, one by two minus six, one by six, ठीक है। सिस्टमेटिक लिखा है, ये थोड़ा स्टेप ध्यान रखना कैसे किया मैंने, सेम वही चीज है, उल्टा करके लिख दिया मैंने यहाँ पे, ठीक है। तो वही चीज मैंने यहाँ डायरेक्ट कर दिया था, पर यहाँ मैंने आपको समझा दिया स्टेप बाय स्टेप कि कैसे किया ऐसे। अब आपको यहाँ माइनस करना है, तो अब बेस सेम नहीं है तो हम लोग क्या करेंगे, एलसीएम निकालेंगे टू का और सिक्स का। फर्स्ट Fraction में डिनोमिनेटर में टू है, सेकंड Fraction में डिनोमिनेटर में सिक्स है, इसलिए ठीक है। तो टू वन जा टू, टू थ्री जा सिक्स। अब टू से नहीं होगा, थ्री से करना पड़ेगा, तो थ्री वन जा थ्री, यानी एलसीएम आपके पास टू मल्टीप्लाई बाय थ्री, ठीक है। इन दोनों को मल्टीप्लाई करोगे सिक्स आ जाएगा, तो सिक्स आपके पास ये एलसीएम आ गया, ठीक है भाई। जब आ गया तो वेरी गुड, बस अब कर देना सॉल्व इसे, यानी कि बॉक्स इज इक्वल टू होगा, अंडर पर एक लाइन ड्रॉ करोगे, उसके बाद सिक्स लिख दोगे, ठीक है। उसके बाद अब जो सिक्स आए, फर्स्ट डिनोमिनेटर टू है, तो इस टू के टू को सिक्स, टू से सिक्स को डिवाइड करोगे, टू थ्री जा सिक्स हो गया, यानी कि थ्री आया आपके पास। तो इसका मतलब ये हुआ कि जो ऊपर वन है बच्चों, इस वन को मल्टीप्लाई करोगे थ्री से, थ्री ये डिवाइड करके आया। अच्छा, अब देखो नेक्स्ट सेकंड डिनोमिनेटर क्या है, सेकंड Fraction का डिनोमिनेटर सिक्स है, तो जब सिक्स को सिक्स से डिवाइड करोगे तो आपके पास वन आता है। सिक्स को यहाँ पे लिख देता हूं, सिक्स को सिक्स से डिवाइड करोगे तो सिक्स वन जा सिक्स। अब ये जो साइन माइनस का है एज इट इज लगा दो भाई माइनस का साइन, और उसके बाद वन आया, इस वन को इस वन के साथ मल्टीप्लाई करोगे। और एक बात और, जो बच्चे रेगुलर हैं उनको तो पता ही है कि जब भी माइनस आता है तो सर बोलते हैं कि भाई ब्रैकेट बनाना है, तो यहाँ पे ब्रैकेट जरूर बनाना ताकि आपसे मिस्टेक ना हो, ठीक है। ये हैबिट आपको बना के रखनी है कि जब भी माइनस का आ जाए तो आपको ब्रैकेट जरूर बनाना है। उसके बाद this implies box is equal to three minus one divide by six, one into three three आ गया, वन इंटू वन वन आ गया, तो थ्री माइनस वन यानी कि ये एज इट इज हमने इसको लिख लिया। अब उसके बाद थ्री में से वन माइनस करो तो बच्चों आपके पास क्या आ जाएगा, टू आ जाएगा, टू बाई सिक्स हो गया, ठीक है। अब सोचोगे सर यहीं तक छोड़ दें जैसे आपने यहाँ पे किया हुआ है, आ, छोड़ सकते हैं, पर आपके लिए बेटर ही है आप इसको सिंप्लीफाई कर दो। तो यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, एक लाइन लिखेंगे डिवाइड डिवाइड बाय टू, क्योंकि ये दोनों ही नंबर, ठीक है, यानी कि टू और सिक्स दोनों ही टू के टेबल से डिवाइड हो जाता है बच्चों। थोड़ा ऊपर लिख दिया ना, नीचे लिख देते हैं, डिवाइड बाय टू। जब टू को टू से डिवाइड करोगे तो आपके पास वन आ जाएगा, ठीक है। एक मिनट यहाँ ठीक से लिख देते हैं, इक्वल टू का साइन, और यहाँ पे क्या आ जाएगा, जो थ्री है बच्चों, सिक्स है, वो टू से डिवाइड करोगे थ्री आ जाएगा, यानी कि आप ये बोल सकते हो टू वन जा टू, टू थ्री जा सिक्स, यानी आपके पास क्या आंसर है, वन बाई थ्री आ जाएगा, ठीक है। तो ये हमारा सी पार्ट भी हो गया। तो आई होप आपको क्लियर हो गया होगा कि भाई किस तरह से मिसिंग Fraction को फाइंड आउट करते हैं किसी भी इक्वेशन से। तो बच्चों आज के लिए इस वीडियो में इतना ही रखते हैं कि वीडियो ज़्यादा लंबा ना हो जाए, ठीक है। बाकी जो क्वेश्चन है, ठीक है, जो रिमेनिंग क्वेश्चन है हम उसके नेक्स्ट पार्ट में करेंगे, ठीक है। चलो आज के लिए बाय बाय। कोई डाउट हो, कोई प्रॉब्लम हो तो कमेंट करके पूछ सकते हो। आप मेरे को सो, सोशल मीडिया पे <coughs> फॉलो कर सकते हो, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। और क्लास सिक्स की बाकी वीडियो देखने के लिए आप डिस्क्रिप्शन में प्लेलिस्ट है बच्चों, जहां से आप सारी वीडियो क्लास सिक्स की देख सकते हो, ठीक है। Chapter7 का या एक्सरसाइज 1.1 से लेकर के 7.6 तक कोई भी एक्सरसाइज अगर आपकी मिस हो गई है तो उन सबको आप क्लास सिक्स की प्लेलिस्ट से देख सकते हो। बाकी मैंने डिस्क्रिप्शन में 7.1 से लेकर के 7.6 की सारी वीडियो का डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है, टच करो देखो। और ये आपकी स्क्रीन पे भी अब आ रहा है, देखा है ना, तो इसको भी टच करके यहाँ से रिवीजन कर सकते हो। तो आज के लिए बाय बाय। वीडियो को लाइक करो, अपने दोस्तों में शेयर करो। चैनल पे नए हो तो भाई ये जो सर्कल वाला जो आ रहा है लोगो, इसको आप टच करके यहाँ से सब्सक्राइब कर सकते हो मेरा चैनल, ठीक है। अब बेल आइकन प्रेस करोगे तो आपको नोटिफिकेशन भी मिल जाएगा, ठीक है। चलो बाय बाय।